सुप्रभात प्यारे बच्चों। बच्चों, जैसा कि आपको पता है कि हमारे ग्रीष्म अवकाश ख़त्म हो चुके हैं। अब हमें अपनी पढ़ाई निरंतर आगे रखनी है। तो उसी कड़ी में आज हम आ, हमारी कविता खिलौने वाला वो पढ़ेंगे। तो जैसा कि सभी बच्चों को खेलना पसंद है और आप लोग तरह तरह के जो खेल हैं वो खेलते हैं। और आप लोगों ने देखा होगा कि जब कभी गली में बाहर कोई खिलौने वाला खिलौने बेचने के लिए आता है तो आप लोगों की उत्सुकता और बढ़ जाती है कि उसके पास कौन कौन से खिलौने हैं। और आप लोग भी उन्हीं खिलौनों को प्राप्त करने के लिए अपनी, अपने अभिभावकों के साथ अपनी माँ का, अपनी माँ के सामने क्या करते हो, जिद करते हो खिलौने लेने के लिए। तो ये पाठ भी, ये कविता भी हमारी इसी पर आधारित है, जिसमें एक बच्चे की मनोदशा के बारे में बताया गया है, जो अपनी माँ को खिलौने वाले के बारे में बता रहा है कि खिलौने वाला आ गया है और उसके पास तरह तरह के खिलौने हैं। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं। वह देखो माँ, आज खिलौने वाला फिर से आया है, कई तरह के सुंदर सुंदर नए खिलौने लाया है। हरा हरा तोता पिंजड़े में, गेंद एक पैसे वाली, छोटी सी मोटर गाड़ी है सरसर चलने वाली। सीटी भी है कई तरह की, कई तरह के सुंदर खेल, चाबी भर देने से भक भक करती चलने वाली रेल। गुड़िया भी है बहुत भली सी, पहने कानों में बाली, छोटा सा टी शर्ट है, छोटे छोटे हैं लोटा थाली। छोटे छोटे धनुष बाण है, छोटी छोटी तलवार, नए खिलौने ले लो भैया, जोर जोर वह रहा पुकार। मुन्नू ने गुड़िया ले ली है, मोहन ने मोटर गाड़ी, मचल मचल सरला कहती है, माँ से लेने को साड़ी। कभी खिलौने वाला भी माँ क्या साड़ी ले आता है, साड़ी तो वह कपड़े वाला कभी कभी दे जाता है। अम्मा तुमने तो ला करके मुझे दे दिए पैसे चार, कौन खिलौना लेता हूँ मैं, तुम भी मन में करो विचार। तुम सोचोगी मैं ले लूंगा तोता बिल्ली मोटर रेल, पर माँ यह मैं कभी न लूंगा, ये तो हैं बच्चों के खेल। मैं तलवार खरीदूंगा माँ, या मैं लूंगा तीर कमान, जंगल में जा किसी ताड़का को मारूंगा राम समान। तपसी यज्ञ करेंगे, असुरों को मैं मार भगाऊंगा, यूं ही कुछ दिन करते करते रामचंद्र बन जाऊंगा।
यही रहूँगा कौशल्या, मैं तुमको यहीं बनाऊँगा। तुम कह दोगी वन जाने को हँसते हँसते जाऊँगा। पर माँ, बिना तुम्हारे वन में मैं कैसे रह पाऊँगा? दिन भर घूमूँगा जंगल में, लौट कहाँ पर आऊँगा? किससे लूँगा पैसे? रूठूँगा तो कौन मना लेगा? कौन प्यार से बिठा गोद में मनचाही चीजें देगा? तो ये थी हमारी कविता जिसका नाम है खिलौने वाला। एक बच्चे की मनोदशा के बारे में यहाँ पर बताया गया है कि किस तरह से वो अपनी माँ के सामने खिलौने वाले का चित्रण करता है, उसके बारे में बताता है कि माँ खिलौने वाला आ गया है, उसके पास तरह तरह की जो खिलौने हैं, तरह तरह की रेलगाड़ी है, तरह तरह की गुड़िया है, ठीक है, धनुष बाण है, तलवार है, इन चीज़ों के बारे में वो अपनी माता को बताता है और वो किस तरह, किसके अनुरूप बनने की अपने माँ के सामने बात कहता है, वो भगवान राम के समक्ष का जैसा बनना चाहता है। अभी इस वीडियो में तो बेटा इस कविता के बारे में ज़्यादा अभी बातें नहीं होंगी, हम क्लास में भी इसको डिस्कस करेंगे अच्छे से, लेकिन इस कविता को आप लोग अच्छे से एक बार पढ़ेंगे, ठीक है, और तय लय और ता, ताल के साथ आप लोग इस कविता को पढ़ेंगे एक बार अच्छे से और मुझको सुनाएंगे फिर कक्षा में। अभी मैं आशा करता हूँ आप लोगों को कविता समझ आई होगी। धन्यवाद।